बात जब पडौदियों की होती है तो तमाम तरह की बाते सब के बीच सामने आती है विते कुछ महीनों से लगता पडौदी फैमली की लागली बेटी सारा अलिखान पडौदी को लेकर ये की सवाल लोगों की जहन में क्या सुशान से जुड़ी कुछ ऐसी बातیں थी जिसमें सारा को छुप रहने के लिए मजबूर किया था क्या सारा सुशान के भी जो रिष्टे को लेकर सैम्यूल ने खुलासे किये कि हाँ ये दोनों रिष्टे में थे हो सच था कि अरिया ने जो कहा कि सारा पर सुषान तो इतना खर्फश करते थे कि वो प्राइवेट चार्टेड प्लें तक उनके इननल इंत्जाब करा बैटे थे था तायलिंट ट्रिब के दॉरां क्या इतना महरबार सुशान थे सारा पर इसलिए थे क्योंकि वो उनकी कोईश डार थी या फ़े इसके पीशे कारण उनका प्यार था जी हाँ आपके जहन के सवालों का जवाब का इंतजार खत्म हुआ क्योंकि जवाब मिल चुका है आपको प्यार में थे ये दोनों लेकिन प्यार क्यों ही नफरत में बदला कि सारा सुशान फिर कभी नहीं मिले इस बारे में हम आपके बीश हमारे इस खास प्रोग्रम में बताएंगे क्योंकि सारा अली खान पटौदी सुशान के साथ जो प्यार के रिष्टे में थी उस प्यार के रिष्टे गांथ हो चुका था तो क्या वाकरी में सारा अली खान पटोधी अभी कुछ और भी सच है जिशे सुपा रही है क्योंकि सारा की वज़से अमरिता सिंग जो अपनी बेटी को अपना गुमान मांगती थी वो गुमान उनका तूटकर विखर चुका है सैप अली खान पटोधी ने भी इस पर कहा है कि उन्होंने कॉल कर अमरिता सिंग को खूब डाक पटकार लगाए है इस तरह की स्टेटमिन सामने आ रहे हैं तो ये जो अड़ती भी खबरे आई हैं की डीटेर हम देंगे हमारे इस खास प्रोग्राम में आप सभी का दोस्तों स्वागत है आपका नेक्ष्ट नाइफ न्यूस के शो में मैं आपकी होस्ट रप्ते लेकर आई हूँ ये शो स्पेशल पचादी प्रमी से जुड़ी भी तो आईए स्पेशल रिपोर्ट की तरफ बढ़ते हैं और जाते हैं पलहा लेने लेकर जो खबर आई है इसके बारे में देखी रिपोर्ट वलब तक आपने तमाम ऐसी खबरे सुनी होंगी कि बॉलिवुड अभिनेतरी अमरिता सिंग से साल 2004 में तलाख लेने का दर्द अब तक नहीं भूल पाए है सैफ अली खान पटोदी यही कारण है कि सारा अपनी बेटी सारा और अपनी बेटे इब्राहम के लिए हमेशा एमोशनल होकर हर तरह से एक पता होने का फर्ज निबाने के साथ जिन्मदारियों से पीशे नहीं हकते थे सैफ भले ही अमरिता उन्हें अपने बच्चों से रखती हो भले ही कस्टडी अमरिता को अपने दोनों बच्चों की मिली लेकिन सैफ अली खान पटोदी ने बच्चों की कस्टडी अमरिता सिंग को मिलने के बावजूद बच्चों के लिए हमेशा पटौदी परिवार का घर का दर्वाजा खुला रखा लेकिन इस बार ऐसा क्या हुआ कि सैफ ने अपनी बेटी सारा की जिंदगी में आई सबसे मुश्किल घड़ी में साथ देने के बजाए पटौदी हांस का दर्वाजा बंद कर दिया है मुश्किल में साथ देने के बजाए अपनी एक्सपत्नी अमरिता सिंग की तारीफ करने वाले सैफ अरी खायन पटौदी अमरिता को ही गैर जिम्मेदार ना मानने लगे है क्यों आखिर इस तरह से अमरिता सिंग की responsibilities को लेकर सवाल ख़रा कर दिया है सैफ ने क्यों आखिर अमरिता सिंग के बरवरिश को लेकर सवाल सैफ ने किये है क्या वाकई में मुसीबत में हैं अमरिता आपको बता दे शेखर सुमिन ने recently tweet किया और कहा कि सारा ने सुशान पर blame लगाया कि वो drug किया करते थे सारा सुशान के साथ रिष्टे में थी सारा ने सुशान पर blame लगा कर कहा कि loyal नहीं थी relationship में सुशान उनके साथ सुशान हमेशा relation में आने की बाद सारा से request करते थे pressure डालते थे कि आगे आने वाले किसी भी film में सारा के फ़र्जस सुशान को ही चुना जाए सारा ऐसा ही करे डाइक्टर को बोल कर बनाए लेकिन सारा परिषान होकर सुशान से साल 2019 में ब्रेक अप कर चुकी थी इसके बाद ही रिया सुशान के जिंदगी में आई लेकिन कुछ भी ठीक नहीं हुआ प्यार से सुशान को अहीं बदले सारा के छोट से रिष्टा तोटने के बाद रिया के साथ 8 जुन तक रिष्टा रहने के बाद बेहर टूट गए अंदर से और फिर शौदज़न को उनका नधर हुआ जिसके बाद सारा जो की कभी भी सुषान के साथ अपने रिष्टे की बात नहीं सिकार की थी उसने NCB के आगे प्रिशर में आकर NCB की हाथों पिटने के डर से थपड़ों के डर से कानून के डंडे के खाने के डर से उन्होंने कुबूल कर दिया कि हाँ सारा वो है जो सुशान के साथ रिष्टे में थी इसलिए तो अम्रिता हो रही है इंबेरिस इसके अलावा सैफ अली खान फिर भी सारा और सुशान के रिष्टे पर जो कभी कुछ ना कह बैठे थे उन्होंने क्यों आखे नाराजगी जाहिर की आग को बता दे यह तो आप भी जानते हैं कि सैफ इस वक्त मुंबई नहीं बलकि राजधानी दिली में अपने एसिंट हाउस यानी की पटोदी पैलिस में है जो गुरुग्राम में स्थित हैं और वहाँ वो अपनी तूसरी पत्नी करीना कपूर खान के साथ है लेकिन कि आपको मालूम है देपिका पादुकोन शद्धा कपूर जैसे एक्ट्रिस के साथ सारा जिन्हें नार्कोटी कंट्रोल वीरो की टीम ने हिरासत में लिया था 26 सितंबर की तारी को अपने हैड़कॉर्टर में बुलाकर उनसे पूछ ताच की थी उनके इस बीहीवियर से नासिप सारा परिशान रही बलकि अमरिता सिंग के दिल और दिमाग में एक ही बात तब से ही चलने लगी कि कैसे वो अपनी बेटी की होने वाली बद्नामी को रोक सके लेकिन सारा की बेटा साइफ को अपनी बेटी को लेकर इस मामले में बचाने की बजाए हाँ पीछी की ये देखा जा रहा है साइफ ने सारा को मदद करने से इंकार किया है ये खबर आई है हाले में लेकिन इसमें सच क्या है आपको बतादे दैसर सैफ सारा को लेकर फिलाल कुछ भी नहीं कह रहे है सैफ ने सारा को लेकर सिर्फ यही कहा कि वो उन्हें सपोर्ट हमेशा एक पिता होने के नाते कर सकते हैं लेकिन जब प्रोफिशनलिजम की बात होती है तो अमरिता सिंग ही सारा की करियर के हर पासले लेती है कि मुझ कॉन से फिर्म से डेब्यू करेंगी ये भी अमरिता सिंग ने अपने मन से फैसला लिया था सैफ से डिसकसर नहीं होई थी तलाक की वज़ा से सैफ नाराज होने के बाद बेटी के लिए लिगल टेम अरेंज कर चुके है अब आपको बताना शाहे की बेटी से नाराज होने के बावजुद सैफ ने बेटी के लिए लिगल टेम अरेंज की है ये खबर इस वक्त आई है जिसे लेकर काफी जादा चपशा वालेवो टार्ण में हो रही है सुशान सिंग राजपुत मामले में फसी ड्रग काटल मामले में फसी सारा के लिए सैफ ने लिगल टिम अरेंज कर दी है ये खबर आई है सैफ ने अपने बेटी के लिए अपनी एक्स वाइफ अमरिता सिंग को भी बहुत डात लगाई है खबर आ रही है उन्होंने फोन कॉल किया अमरिता सिंग को और बेटी का ठीक से ध्यान नहीं रख रही ये भी कहां अमरिता ही सारा के करियर के सारे फैसलिये इसलिए अमरिता से परिशान है सैफ जी हापनी प्रेगनेंट पत्नी करीना और बेटे तैमुर के साथ वो दिल्ली में जरूर है अमरिता अकेली जरूर है लेकिन सैफ ने लिगल्टीम अरेंच किया है और इस बात का खयाल रखा है कि सारा आगे किसी तरह की परिशानी का सामना ना करे वैसे आपको बताना शाहेंगे कि करीना दिल्ली में अपनी आने वाली फिर्म लायव सिंग शड़ा की शूटिंग के लिए बहुची है वही करीना प्रेगनेंट है इसलिए सैफ को किसी भी रिस्क ना लेने की आदत है तो पत्नी के साथ वो यहाँ पर हरपल रहना चाहते है करीना वही आखर से जो कि सशान सारा के रिष्टे से ना खुश थी खुद कंगना ने बताया था और उन्होंने फिशल स्टेटमेंट भी दिया था ऐसे में विलारा आपको बताना शाहेंगे यह आने वाले कुछ टाइम तक साथ में ही रहने वाले है वैसे आपको बताना शाहेंगे है कि सारा को डारेक्वरे सपोर्ट ना कर रहे हो लेकिन यहाँ पर शर्मिला टेकोर भी सारा को सपोर्ट कर रही है यह खबर आई है लेकिन अमरिता हो रही है बैरिस नेक्श नाइन ये जुम सत्रेप्टिक रिपोर्ट नेक्श नाइन नेक्श नाइन नूस्कार्ट